आज के इस वीडियो में हमें एक 12 बोल्ट की बैटरी बनाने वाले हैं मेरे पास ये 3.7 बोल्ट की लीठे मायन बैटरी है जिससे पुराने लैपटोप की बैटरी से निकाला है आज हमें इस सारा को बैटरी को मिला कर एक 12 बोल्ड की लिथियम आयन बैTERY बनाने वाले हैं जो की कई साल तक खराब नहीं होती है 12 बोल्ड की लिथियम आयन बैTERY मार्केट में काफी कॉस्टली मिलता है और हाज हम बनाने वाले इसको घर पर इसे बनाने के लिए हमें एक चीज को और जे रूप होगी यह है BMS यह 3S BMS है जो 3 बैटरी के साथ 12 बोल्ड की पावर वेंग को बनाती है यह मार्केट में वुझे 1.500 रुपे का मिला है और इसे मैंने खरिदा है मेकर बजार के वेबसाइट से अब देख सकते हैं यह 3 बैटरी वाला 20 एमपेर का BMS मॉडूल बैटरी बनाने क्या करना होगा आपको इन बैटरी को सीरीज में जोड़ना पड़ेगा सीरीज में कैसे जोड़े जैसे 3 बैटरी को आप आपस में इस तरह से जोड़ेंगे एक को लेंगे आप पॉजिटिव और नेगिटिव तो यह पॉजिटिव है यह नेगिटिव है और दूसरे का उपर रखेंगे नेगिटिव और नीचे रखेंगे पॉजिटिव तीसरे बैटरी को रिवर्स करेंगे नेगिटिव पॉजिटिव यह point negative है और इसके साथ यह positive ऐसे हम इसको series में जोड़ देंगे चलो मैं इसको जोड़ता हूँ मैंने यह tape के सारे से इसको जोड़ दिया है यह positive negative positive इधर है negative positive negative अब solding की मज़सा में wire connect करना है इसमें wire कैसे connect करना है सबसे बहले हम इसमें battery के negative को battery के positive से connect करेंगे इसी तरह से दूसरे साइड में भी हम बीच वाले बैटरी की नेगेटिब से साइड वाले पॉजटिव को कनेक़ करते हैं चलिए मैं इसमें बायर कनेक करके दिखाता हूं आपको सबसे पहले मैं सारे बैटरी के पॉइंट में थोड़ा-थोड़ा शोल्डिंग लगा देता हूं जिससे बायर को चिपकने में हमें हेल्प मिल सके तो चलिए मैं थोड़ा-थोड़ा शोल्डिंग सब में लगाता हूं सारे पॉइंट में मैंने शोल्डिंग कर लिया है हम एक बायर को कनेक करना है इसका बायर कनेक करना है बिल्कुल इसके नेगिटिव से पॉजिटिव में एक बायर कनेक करना है इसी तरह से दूसरे साइड में भी नेगिटिव के पॉजिटिव में एक बायर करना है मैंने बाईर के दो चोड़े-चोटे टुकड़े काट लिये हैं, आब इसमें हम इसमें connect करते हैं सबसे बहरे हम एक तरह करना है, इसके negative से positive में इक बाईर connect कर लेना है छोले फटापट से मैं इसका celding के मिड़क से connect कर लेता हूँ इसी तरह से मैं दूसरे साइट के भी नेगिटिव से पॉजिटिव में कनेक्शन करता हूँ मैंने कनेक्शन कर लिया है इसका नेगिटिव पॉजिटिव इसी तरह दूसरे साइट का नेगिटिव पॉजिटिव में कनेक्शन कर लिया है अब हमारे पास बच्चे हैं दो पॉइंट, एक ए नेगिटीब पॉइंट और एक पॉजिटिब पॉइंट, इन दोनों पॉइंट से एक एक बायर को हम शोल्डिंग कर लेंगे मैंने बैटरी से दो बायर निकाल लिया, एक हे नेगिटिव बायर और एक हे पॉजिटिव बायर अब आताती है कनेक्शन बी एमस की, काफी लोग इसके कनेक्शन में कन्फ्यूज रहते हैं लेकिन आज के वीडियो में आपको किलियर कर दूँगा कि इसमें कनेक्शन किस तरह से करना है ये वीडियो देखने के बाद आपको कोई वीडियो देखने की जूरत नहीं पड़ेगी इसमें चार पॉइंट है, एक जीरो वोल्ड, एक 4.2 वोल्ड, एक है 12.6 वोल्ड, इनमें बारी बारी से हम कनेक्शन करेंगे सबसे पहले मैं सारे पॉइंट में थोड़ा थोड़ा सोल्डरिंग बायर को लगा लेता हूँ जिससे बायर आसानी से चिपक जाए अब हमें करना क्या है, बैटरी के नेगिटिव वायरे इसको लेना है और इसके जीरो वोल्ड पे, जहां पे जीरो वोल्ड का पॉइंट है, वहां पे कनेक्शन कर देना है इसी तरह से रैड वायर लेना है जो पॉजिटिव वायर है इसको 12.6 वोल्ड पे कनेक्शन करना है अब बारी आती है बाकी दो पॉइंट की वायर के एक 4.2 और 8.6 वोल्ड में है तो आप मैं आपको दिखाता हूँ 4.2 वाले को कहां कनेक्शन करना है और 8.6 वालों को कहां कनेक्शन करना है सबसे पहले हम देखेंगे नेगेटिव वायर जहाँ पर हमने कनेक्शन क किया था इसके ऑपॉसिट साइड में दो वायर जुड़े हैं इन दोनों पॉइंट में से एक वायर को निकाल लेंगे और एक बार और निकाल लेंगे जहां बैटरी के दूसरे साइड में जहां दो बायर जुड़े हैं इन दोनों पॉइंट से एक बायर को निकाल लेंगे पहले बाले बायर को हमें जोड़ना है इसे 4.2 वोल्ट पे इसे तरह से दूसरे बायर को भी हम जोड़ लेंगे और इसको कनेक कर देंगे 8.4 वोल्ट यहां पर लिखा है वहां पर हमारा कनेक्शन मिलकुर रेडी है अब हमें एक डावल टेप की मदद से BMS को बैटरी को पर चिपका देते हैं अब मल्टिमीटर की हेल्प से मैं आपको टेस्ट करके दिखाता हूं कौन से पॉइंट पे कितना बोल्ट आ रहा है सबसे पहले जीरो से करने करेंगे जीरो से 4.2 वोल्ट के अंदर हमें आ रहा है 3.87 बोल्ट और दूसरे पॉइंट पे आ रहा है हमारा 7.6 162 वोल्ट और तीसरे फाइनल पॉइंट पार रहा है हमारे पास 11.5 वोल्ट अब हम लेंगे दो बायर एक ब्लैक और रेड इसके बैटरी के आउटपुट बायर से हमें इसको जोड़ना है अब आई आती है बैटरी की टेस्टिंग की हमारे पास है ऐसी 12 वोल्ट की 775 डीसी मोटर यह 12 वोल्ट से उप्रेट होती है चलो इसको चला के देखते हैं आप देख सकते हैं यह प्रॉपर इसमें बर्क कर रहा है और हमारे बैटरी पैक से काफी अच्छा बोल्टेस निकल रहा है यह वीडियो अगर आप अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना ना भूले और साथे साथ चैनल पर पहली बारती चैनल को कर लेना सब्सक्राइब मेरे पास एक दूसरी एलेडी है बारा बोल्ट की इसे भी हम अप्रेट करके देखते हैं इस पर आप देख सकते हैं इसमें एलेडी भी बहुत अच्छे से बर्ग कर रहा है अगर कोई जानकारी रहे गई हो तो आप कमेंट करके पूस सकते हैं अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो के लाइक जरूर करते ना फ्रेंड्स मिलता हूं आपसे अगले वीडियो के साथ आपसे कर देख सकते हैं अगर एंग झाले ऑगार भीडियो के में जरूर के लाइक आपसे जोपा ह।